नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त और आपका होस्ट अभिषेक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब का चैनल। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि मैंने आपसे वायदा किया था कि मैं आपको होली के बारे में कुछ ज़रूर बताऊंगा और होली पर आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपके घर में समृद्धि आए। तो उस बात को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपको दे रहा हूँ होली पर कुछ विशेष। विशेष का ये पहला वीडियो है, आपको होली के बारे में और भी वीडियोस मिलेंगे, उस कड़ी में ये पहला वीडियो है। आज मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा जिन उपायों को करके आप अपने जीवन में कुछ समृद्धि पा सकते हैं। तो देखते रहिएगा पूरी वीडियो को, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको सब्सक्राइबर बटन पर क्लिक करना होगा, साथ ही साथ उसके बराबर में जो घंटी लगी हुई है उस पर भी आपको क्लिक करना होगा। उन लोगों को ध्यान दिला दूं एक बात फिर से, जो लोग अभी नए हैं और नहीं जानते हैं कि हम लोग कैसे प्रोसेस करते हैं। मैंने नई चीज़ स्टार्ट की है, आपको मेरे ट्विटर हैंडल पर जाना होगा। मेरे ट्विटर हैंडल का जो नाम है वो Abhishek underscore M B D है। साथ ही साथ उस पर एक हैशटैग चलता है आस्क पामिस्ट्री, तो उस पर जाकर आपको, अगर आप मुझसे क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो एक क्वेश्चन आप वहाँ पर डाल सकते हैं अपने हैंड की पिक्चर के साथ, एक लेफ्ट हैंड की, एक राइट हैंड की, साथ ही अपनी कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स के साथ। अगर आप सेलेक्ट हुए तो अगली वीडियो में, जो कि संडे के दिन आएगी, उसमें मैं आपकी उस क्वेश्चन को ले सकता हूं। लेकिन डिपेंड यही करता है कि किसका क्वेश्चन सामने आता है, क्योंकि वो एक राउंड रॉबिन एक तरीके से एक पद्धति है जिसमें जिसका सेलेक्ट होगा मैं उसी को ले पाऊंगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं होली के बारे में। होली का त्यौहार रंगों का त्यौहार है। सबसे पहले तो यही बोलूँगा कि कोई भी चीज़ ऐसी मत करिएगा होली पे जिससे किसी को प्रॉब्लम हो। होली के त्यौहार को हंसी खुशी मनाइएगा और नशा इत्यादि चीज़ों से दूर रहिएगा। उपायों की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला उपाय जो है, जैसे आजकल जो यूथ है उस यूथ में मन चाहे वर को पाने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक ललाहित रहते हैं वो कि उन्हें अपनी चॉइस का हस्बैंड मिले या वाइफ मिले। उस केस में आप हनुमान जी को पांच लाल फूल अगर चढ़ाएंगे तो आपकी मनोकामना जो है वो पूरी हो सकती है।
पाँच लाल पुष्प जो हैं वो अगर आप चढ़ाएंगे तो आपको जो आप मांगना चाहते हैं, एक्स वाई जेड यहाँ पर आ जाती है बात, उसमें आपको मनोकामना आपकी पूरी होगी। होली के दिन की बात जहाँ मैं कर रहा हूँ तो उस दिन की बात कर रहा हूँ जिस दिन रात को होली जलाई जाती है, उस दिन की बात नहीं कर रहा हूँ जिस दिन रंग खेला जाता है। जिस दिन होली है, जिस दिन बड़ी होली है, उस दिन आप मंदिर जाइए, हनुमान जी के चरणों में पांच फूल अपने आप रख दीजिए या पंडित जी से रखवा दीजिए, बात एक ही है। इसके अलावा एक उपाय और आप कर सकते हैं, किसी मंदिर में जाएं आप और शंकर जी को पंचमेवा की खीर चढ़ाएं तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। बहुत सिंपल से उपाय मैं आपके लिए ढूंढ रहा हूँ और जिससे आप जो एक साधारण मानस जो है वो जिस उपायों को कर सके कि मंदिर में आपको जाना है, शंकर जी को पंचमेवा की खीर आपको चढ़ानी है और अपना श्रद्धापूर्वक अपनी मनोकामना उनसे कहनी है। साथ ही साथ शिव जी से रिलेटेड एक उपाय और है। होली के दिन सुबह सुबह जाएं, बेलपत्र लें, उस पे सफ़ेद चंदन से बिंदी लगाकर, बेलपत्र के ऊपर सफ़ेद चंदन से बिंदी लगाकर अपनी मनोकामना को मन में बोलते हुए शिवलिंग पर सच्चे मन से अगर आप चढ़ाएंगे तो आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। मतलब होली के दिन जाइए, बेलपत्र लीजिए, दिन देख लीजिएगा, मुझे दिन याद नहीं आ रहा है इस समय कि इस बार होली किस दिन पड़ रही है, तो बेलपत्री अगर आपको कहीं से अरेंज हो जाती है, हो जाएगी, बेलपत्री हर जगह अरेंज हो जाती है। उस पर सफ़ेद चंदन लीजिए, सफ़ेद चंदन कोशिश यही कीजिए कि ओरिजिनल मिल जाए, सिंथेटिक या जो आजकल बाज़ार में मिल रहे हैं तो उसको ध्यान थोड़ा देख लीजिएगा कि ओरिजिनल हो। उस पर बिंदी लगाकर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए मन में शिवलिंग पे चढ़ाइए। इसके साथ साथ जो दिवाली की रात होती है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है in terms of financial matters. अगर आप फाइनेंशियल मैटर्स से जूझ रहे हैं, आपको प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आपकी दिक्कत आपको चल रही है, आपके पास पैसे टिकते नहीं हैं या कुछ ऐसी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में चल रही हैं, तो दिवाली की रात में ग्यारह बजे के बाद रात को आप लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप करें। साथ ही साथ लक्ष्मी चालीसा या श्री सूक्त का पाठ अगर आप कर सकते हैं, मिनिमम कोशिश करिए एक घंटा डेढ़ घंटा करने की कोशिश करिए, ज़्यादा कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। कहा तो ये जाता है कि पूरी रात करें, लेकिन अगर आप दो घंटा या एक घंटा भी करते हैं तो उससे आपको काफ़ी लाभ होगा। अगर लेकिन अगर आप बीमार हैं तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार ही करिएगा और सच्चे मन से करिएगा, किसी भी त्रुटिपूर्ण नज़रिए से आप उस जाप को मत करिएगा। बहुत तल्लीनता के साथ आपको वो जाप करना है। साथ ही साथ अगर आप नौकरी आपको नहीं मिल रही है, नौकरी मिलने में आपको दिक्कत हो रही है, तो होली की रात में चौराहे पर जाकर एक नींबू लीजिए, उसके चार टुकड़े कर लीजिए और चारों दिशाओं में उसे डाल दीजिए। चौराहे पर जाके नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट में आपको वो चारों टुकड़े आपके बिखेर देने हैं और आपको घर आ जाना है। दो बातों का यहाँ पर ध्यान रखना है। पहला कि चारों टुकड़ों को भली भांति चारों दिशाओं में डालें और जब आप घर लौट कर आएँ तो पीछे मुड़ के बिल्कुल ना देखें और किसी से बात ना करें, सीधा घर पर आएँ। ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो जितने उपाय मैंने अभी आपको बताए उसमें से सिर्फ वो नींबू वाला उपाय थोड़ा ध्यान से कीजिएगा, नहीं तो बाकी जो उपाय हैं होली पे जो से बेलपत्र वाला उपाय है और हनुमान जी वाला उपाय है वो आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक बार अपनी कुंडली का विवेचन और हाथ का विवेचन भी करा सकते हैं। उनके नंबर मेरे दूसरी वीडियो में है और मैंने एक वीडियो आपके लिए स्पेशल बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप अपना एक क्वेश्चन कैसे मुझसे पूछ सकते हैं, जो मैंने आपको शुरुआत में भी बताया। तो रिपीट कर देता हूँ, ट्विटर पर जाइए, Abhishek underscore M B D ढूंढिए, आस्क पामिस्ट्री हैशटैग है, उस पर जाइए, अपना क्वेश्चन लिखिए। अगर आप लकी हुए तो आपका क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लिया जाएगा जो संडे के दिन होगी। और अगर संडे के दिन नहीं होगी तो जो भी अपडेट आ जाएगा आपके पास कि कब वो होगा, या ट्विटर पे भी मैं लिख दूंगा क्योंकि मैं ट्विटर पे एक्टिव हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और होली की जो है आपको रंग भरी शुभकामनाएं मेरी तरफ से। आपका परिवार में खुशहाली हो, आपके परिवार में समृद्धि हो। बने रहिए मेरे साथ इसी तरह से। Thank you for watching.